सो देखिए, आज की इस आर्टिकल में आपको बताएंगे PCI ने जो न्यू आर्टिकल अपना निकाला है, पब्लिश किया है अपनी अपनी वेबसाइट पे, जिसमें उन्होंने बोला है, सारी क्लैरिफिकेशंस की हैं, सारी जो डाउट्स थे बच्चों के मन में, किन को एग्जाम देना पड़ेगा Exit Exam और किन को नहीं देना पड़ेगा, किस तरह से सब कुछ काम कर रहे हैं PCI, तो वो हम आपको बताएंगे ताकि आपको किसी भी तरह की कन्फ्यूजन ना रहे। अलग अलग news रिसोर्सेज से आपको अलग अलग खबरें पता चलती हैं, फिर आप कंफ्यूज होते हैं। तो आज इस सर्कुलर के थ्रू हम सारी कन्फ्यूजन आपकी दूर करने की कोशिश करेंगे, तो बने रहें अंत तक हमारे साथ वीडियो में। सबसे पहले देखिए, चौबीस फरवरी 2022 को ये PCI ने एक नोटिफिकेशन निकाला था diploma in pharmacy exit examination के से रिलेटेड, जिसमें उन्होंने सब कुछ बताया था कि Exit Exam कितनी बार होगा साल में, कौन से सब्जेक्ट्स आएंगे, कितनी देर का होगा, कितने आवर्स का होगा, ये सब उन्होंने क्लैरिफाई किया था। बट उसके बाद बच्चों के दिमाग में बहुत सारी कन्फ्यूजन आने लगी। कुछ बच्चे जो थे देखिए वो पहले ही diploma in pharmacy pass out है, मान लीजिए 2021 में उन्होंने पास किया है, बट अभी तक वो रजिस्टर नहीं करवा पाए हैं अभी तक अपने आप को स्टेट PHARMACY COUNCIL में। तो उनको डाउट था कि क्या जब वो रजिस्टर कराने जाएंगे तो क्या अब उनको Exit Exam देना होगा, या कुछ बच्चे थे जो कि अभी diploma in pharmacy second year में हैं, उनके एग्जाम्स होने वाले हैं, अप्रैल से जुलाई के बीच में होते हैं मोस्टली जो कॉलेजेस होते हैं उनमें एग्ज़ाम, तो उनके मन में डाउट था कि क्या वो अभी से प्रिपेयर करने लग जाएं Exit Exam के लिए अपने। तो दोनों ही तरह के डाउट्स हम क्लियर करेंगे। यहाँ पर देखिए, इसमें इस यहाँ पर इस पॉइंट में आप देख रहे हैं, देखिए इसमें पॉइंट में बताया गया है कि PCI जो है देखिए वो प्रोसेस कर रहा है, वो सारी ही जो Exit Exam की जितनी भी किस तरह से उनको लेना है वो सब कुछ है, जो चीज़ें वो प्रोसेस कर रहा है हर हर चीज़ को। अभी वो रेगुलेशन को लाया नहीं है, पास नहीं किया, अभी वो सारी ही चीज़ें जो हैं वो प्रोसेस कर रहा है, हर चीज़ की तैयारी कर रहा है। और तब तक PCI ने कहा है कि जब तक वो प्रोसेस कर रहा है इन सभी चीज़ों की, तब तक देखिए टिल then state order दिया है, रिक्वेस्ट किया है रजिस्टर करना अपने जो पास आउट स्टूडेंट हैं, जो diploma in pharmacy pass out हो जाते हैं, उनको वो बिना Exit Exam के देखिए रजिस्टर करता रहे तब तक, कब तक देखिए, जब तक PCI जो है वो सारी ही प्रोसेस को फाइनलाइज नहीं कर ले। तो ये जो है एक तरह की गुड news है उन बच्चों के लिए जो पहले ही पास आउट हो चुके हैं, या जो बच्चे जो diploma in pharmacy second year में भी हैं उनका भी अभी डाउट है देखिए Exit Exam होगा कि नहीं, क्योंकि PCI जो है अभी प्रोसेस ही कर रहा है सारी चीज़ों को। बट हाँ, जो बच्चे diploma in pharmacy first year में हैं अभी, तो उनको Exit Exam उनको Exit Exam देना होगा, क्योंकि काफ़ी लंबा टाइम हो जाएगा तब तक तो PCI अपनी सारी प्रोसेस कंप्लीट कर लेगा। तो इन दो तरह के ये दो तरह के डाउट्स I hope हमने क्लियर किए होंगे जो पहले ही पास आउट हो चुके हैं diploma in pharmacy 2021 में।
जो जिनकी वजह, जिनका किसी वजह से अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया था, वो जाएं अपना रजिस्ट्रेशन कराएं बिना Exit Exam के। जो diploma in pharmacy second year में है अभी, वो बच्चे जब हैं वो अभी उनका डाउट है उनको Exit Exam देना होगा या नहीं। और जो बच्चे diploma in pharmacy first year में हैं अभी, वो प्रिपेयर कर सकते हैं Exit Exam के लिए, अभी से mcq प्रिपेयर कर सकते हैं अगर वो चाहें तो। हम अपने चैनल पे अपलोड करेंगे इसके रिगार्डिंग mcq। तो I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे इस वीडियो से। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों, LEARNINGPHARMACY पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।